तो दिली ना कालकाजी मंदिर मां मुटी दुरगट ना जागरण मां ते बनावेलों स्टेज धराशाई थायानी माहिती सामे आवे छे स्टेज जो धराश्राई थे ता एक महिलानू मौत निपजू छे तो साथे सत्तर थी वदू लोको आ दुर्गतनामा गायल थाया नी माहिती पन अहीं सामय आवी रही छे स्टेज जो धराश्राई थे ता एक महिलानू आ दुर्गतनामा मौत निपजू छे तो सत्तर थी वदू लोको आहीं घायल थाया नी पन माहिती सामय आवी रही छे तो दिल्लीना कालकाजी मंदिरना द्रश्यो चो अलग-अलग द्रश्यो तम्हें जोई शिको छो जागरन माटे इठ्था थया हता जे बाद आ स्टेज धराशाई थयो अने मुटी संख्या माँ लोको घायल थया छे जमा एक महिला नू पण आ दुरघटना माँ मौत निपजिऊ छे तो दिलीना कालकाजी मंदिर मा मोटी दुरघटना सरजवाई जागरन माते बनावेलो स्टेज धराशाई थयो छे स्टेज धराशाई थता एक महिला नू आहीं मौत निपजिऊ छे साथे सत्तर थी बधुलोको आहीं घायल थया नी पण माहिती प्राप्त थयी छे जमने हॉस्पिटल खाते खसेडवानी पन कामगीरी करवा मावीच्व अफरात अफरी नो माहोल स्टेज धराशाई थया बाद अहीं सरचायो हतो जागरण माते अहीं लोको भेगा थया आता तो आस्टेज धराशाई थता एक महला नो मौत निपजू छे तो आसाते वधु जानकारी माते समाधा था देवनात पांडिया अपनी साते जोडायला छे देवनात दिल्ली के कालकाची मंदिर में बड़ी दुरगटना एक महला की भी मौत हुई साती सत्तर लोग घायल होने की भी माहिती प्रापत हो रही है क्या जानकारी सोनल देखिए दिली के कालकाची मंदर परसर के हम बात करें तो इस तरह से इस इवेंट को रखा गया था इससे जागरण भी कह सकते हैं और एक एवेंट भी कह सकते हैं क्योंकि मंदिर परसर देखा जाए तो अच्छी कासी वहाँ पर जगह है लेकिन जिस सिंगर को वहाँ पर जागरण के लिए बुलाए गया था उन सिंगर का नाम है बीप्रॉक और उन्हें देखने के लिए इतन से कहें कि अपार भीड़ वहाँ पर पहुँच गई जिसकी कल्पना सायथ मंदत प्रशाशन ने भी नहीं की थी और इतनी संख्या में भीड़ होने के बाद जब स्टेज गिरा और वहाँ पर भगदर्मची प्रशाशन के लोग वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पर नोग दो के लिए बुलाया जाता है तो कम से कम उतनी सुरक्षा ब्यवस्ता जीतनी होनी चाहिए. शायद इस बार कालकाजी मंदिर परिसर में इतनी सुरक्षा नहीं थी के भीड को कड्रोल कैसे किया जाए तो कहीं न कहीं लापर वही इस स्मय देखने को मिल रही है लिए इसन वही उट रहे हैं कि जब विवस्थाएं उतनी नहीं है उतनी पब्लिक की तो आखिर इस तरह से इतने बड़े सिंगर को यहां पर जगर के लिए इंवाइट दो किया गया था और बात में वो प्रोग्राम हुआ भी नहीं उस सिंगर को किसे तरह से वहां से बचा कर भी उनको ले जाया गया तो हाला तभी काबू है और कहा जा रहा है कि जो और भी घायलोग है उनका इलाज चल रहा है दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन के जरिवाल का बेट वीट आया है उन्होंने साब तोर से कहा है कि कालकाजी मंदिर में जो घटना हुई है वो बहुत ही जिसा मैं जिक्र कर रहा हूं सोनल की इतनी बड़ी संख्या में अगर पब्लिक आती है एक छोटी सी जग्यर पर कालकाजी मंदिर परिसर इतना बड़ा परिसर आप नहीं कह सकते हैं कि एक इंटरनेशनल लेबल के सिंगर को अगर वहाँ पर जागरण के लिए बुलाया जा शायद नहीं थी जो भीड जर्वत से जादा हो गई और जिसको भी जानकारी मिली वो लोग वहाँ पर देखने के लिए पहुँचे और यही सबसे बड़ी वज़ा भी कही जा रही है कि जब प्रशाशन के पास वो बैवस्ता नहीं थी कि भीड को काबो में कैसे किया जाए सब को विस्तार से कैसे वहाँ पर कंट्रोल किया जाए तो ये घटना तो होनी थी और ऐसी घटना एक बार फिर से साबित करती है कि जब कही न कहीं बैवस्ताएं उस हिसाब से नहीं होती है जिस हिसाब से होनी चाहिए जितने जिसा मैं बार बार जिक्र कर रहा हूं भी प् सबसे जादा लोग उन्हें देखने के लिए आये थे और बाद में जब ये घटना के बाद उन्हें सुरक्षित वहां से निकाला गया अफरा तफरी मची प्रसाशन की मंदित प्रसाशन से भीड से बहस भी हुई और इस बहस के बाद अब मामला जो है सांथ हो चुका है लेक बार कहीं न कहीं जाच बिठाने चाहिए और ऐसे इवेंट जो छोटे-छोटे जगों पर होते हैं वैसे मंदिर परिसर बहुत बड़ा है लेकिन मैं बार-बार जिक्र कर रहा हूं कि जिस लेवल के सिंगर को आप जागरट के लिए इन्वाइट कर रहे हैं उस रिसाब से वो परिसर काफे छोटा था और यही सबसे बड़ी वजय रही कि इतनी बड़ी दुर्गतना दिल्ली के कालकाजी मंदिर पर देखने को मेले जी दिवना जानकारी के लिए धन्यवाद